चलिए आज हम चलते हैं ओम कारेश्वर शिर्जी की नगरी 12 जोतिरलिंगों में से एक जोतिरलिंग है ओम कारेश्वर नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ है ये मंदिर लॉकडाउन के बाद इस तर से हम पहली बार मंदिर दर्शन करने के लिए आए हैं मंदिर में गर्ब ग्रह से हमने भगवान जी के दर्शन किये बहुत ही अच्छे तरीके से हमारे दर्शन हुए क्योंकि कोरोना पेंडेमिक चल रहा था तो भीड उतनी नहीं थी जितनी की हमेशा होती है इस वज़े से हमारे दर्शन भी काफी जन्दी हो पाए थे बट बहुत अच्छे से हम लोगों ने दर्शन किये अच्छे से दर्शन करने के बाद बाहर आते समय हमें हमें नर्मादा जी का ये इतना सुंदर नजारा इट वस सो पीसफूल सो ब्यूटिफूल एक्दम देखते ही बन रहा था इतना शांत इतना बहुत ही पायस सा ये नजारा था ओमकारेश्वर मंदिर दर्शन के बाद हम लोग ममलेश्वर महादेव दर्शन के लिए निखल पड़े जो कि नर्मदा नदी के घाट के दूसरे किनारे पर था वहाँ जाने के लिए हमने बोट सपारी करें ऐसा माना जाता है कि ममलेश्वर महादेव के दर्शन के बना ओमकारेश्वर महादेव के दर्शन अधूरे हैं तो हम भी निकल पड़े दर्शन करने के लिए घाट पे उतरते हमने बहुत ही सुन्दर ही मंदिर का नजारा देखा नेचर, ब्यूटी अपने आपने ही बहुत ही प्यारा लग रहा था ये सीन अब हम पहुँच गए ममलेश्वर महादेब मंदिर हमने यहाँ पर बहुत ही अच्छे से दर्शन किये और यहीं इसी प्रकार हमारे ओमकारिश्वर्ट्रोतिरलिंग की यत्रा सफर हुई प्रिश्वर्टिया में पिस्वर्ट्स